काईज मैं बिग बॉस केंट से जुड़ी होई लेटस खबर लेकर आपके सामने पेश हैं हो बिग बॉस में लाइफ इड में दिखाया जा रहा है कि जो शिफ ठाकरे हैं और MC स्टैन है वो उनको कही न कहीं इस बात का बहुत बड़ा जटका लगा है कि हमने बहुत कोशिश की प्रयांका चौदरी के खिलाफ लोगों को करने की और कहीं न के गौतम के साथ जब उनकी लड़ाई हो गई थी गौतम एंड सौंद्रिया उनके खिलाफ हो गई थे तो वो बहुत जड़ा मज़े उठाने लगे थे और सोच रहे थे कि अब मज़ा आएगा गेमें प्रयांका अकेली रह चुकी है और प्रयांका के आप साथ अब कोई नहीं देगा लेकिन आज सुबासे ही जो गौतम है और सौंद्रिया बो द्बारा सी प्रयांका चौदरी के साथ ही दिख रही हैं उनके साथ ही बैटे हुए उनके साथ ही मस्ती कर रहे हैं जिसको देखर जो MC Stenner वो कहते हैं कि जे तो बहुत गलत हुआ ना कि वो उन्होंने फिर से अपना जुंड बना लिया और फिर से एक साथ हो गई एक दूसरे को मना लिया उन्होंने जे तो बहुत ज़्यादा गलत है लेकिन उसी के बद बो कहते हैं कि कोई बाद नहीं उनको एक साथ होना भी चाहिए क्योंकि उनके सामने बाप जो खड़े हैं उनको बचारों को क्या पता कि हमारी टक्कर किन्स से हो रही है और हमारे से लड़ने के लिए उन चारों जे मिल भी जाएंगे तो भी कोई फरक पड़ता कि आपको लगता है कि सच में गेम में जो एमसी स्टाइना एंड शिफ्ट हाक रहे हैं वो सच में बाप है प्रयांका के तो प्लीज आप अपनी राय हमसी शेर चुरूर किसी है और उनसे जुड़ी हर अपडेट के लिए अगर चाहूं को सुस्क्राइब और वीडि आदी से जल्दी का दिचिये धन्या बाद